आज बहुत दिन बाद रोबरू हो रहा हूँ है आज 30 अप्रेल है 2020 लेकिन 30 अप्रेल 2018 दिल्ली के राम निला मैदान में युवाक कांत्री जो रैली हुई थी सायद सिचकों कमचारियों के तिहास में इतनी सांदार इतनी विशाल रैली सायद कभी हुई हो उसके सांदार संघर्ष के पड़ाम भी रहे हैं लेकि उस सब चीजों के बीच में भी एक बहुत दुखत घटना हुई हमारे हिमानचल के बिलासपूर के साथ ही जो दिल्ली रै दुन्या से विदा हो गए सहीद हो गए हम उनको सदसद नमन करते हैं और इस्वर से प्रात्ना करते हैं कि उनकी आत्मा को इस्वर सांती दे परिवार को संबल दे वह एक बहुत दुखत घटना जब पूरा देश एक नई उमंगों की तरफ एक नई उम्मीद की तरफ लेक जा रहा था लोग अपने राज्यों की तरफ एक उम्मीद लिए लौट रहे थे उसी बीच में हिमानचल से बहुत संख्या में मारे साथी उस रेली में सामिल हुए थे उसे में सुरेश गौतम जी भी थे और हमारे बड़े भाई आजरी नरेश ठाकूर जी भरसर्मा जी उ लेकिन काल क्यों कौन टाल सकता है फिर भी आज हम सब लोग उनको याद कर रहे हैं नमन कर रहे हैं केंडिल आज जलाई जा रहे हैं उनकी याद में मौन भी दोपार में रखा गया हम उनको नमन करते हुई इसांदोलन की जो बड़ी ताकत है जो लोगों की ये आपस में इतनी बड़ी त्याग की भावना उनिस्चित रूप से एनमोपियस को संबल एक बड़ा बल देता है हमारे समस्त जो राष्टी पदाधिकारी गण है अनपरांतों के प्रदेश पदाधिकारी गण है या जी लोग के हमारे जो पदाधिकारी और बलाकों के साथी लोग हैं इस आंदोलन की कि सब की मेहनत बदोलत से खड़ा हुआ अंदोलन है निश्यतुप से दिल्ली की जब चर्चा होती है और आज 30 अप्रेल की चर्चा होती है तो मैं यह कह सकता हूं कि नौजवानों ने एक ऐसा मिल का पत्थर सावित किया 30 अप्रेल को एक उम्मीद एक लहर पूरे हिंदुस्तान के अंदर पुरानी पेंसन को लेके गई और राम लिला मैदान चारो तरफ से लवाला भरा हुआ था और जहां देखो हिंदुस्तान के कोने कोने से लोग और सब में एक साहय गुमंग था हम लोगों ने देखा नहीं यह पड़ा है लेकिन वो साइट उसका एक दिरिस दिखाई पड़ा था उसमें तो मैं आज के बरतम जो पस्तितियां हैं उस पर भी थोड़ा से चर्चा जरूरी है आज हमारे सामने कुरोना जैसी महामारी एक बैस्विक महामारी का संकट है इस संकट में भी हमारे जो सासन प्रसासन के निर्देश आ रहे हैं मैं सब से निवेदन करूंगा उन आदेशों का निर्देशों का पालन करें, घरों में रहें, सुरच्छित रहें और जो भी अपनी तरफ से लोगों की मदद हो जकती है उसको निश्चत रूप से करें, क्योंकि देश का संकट है, सब को मिलकर कुछ को बाटना पड़ेगा, सब को साथ खड़े होना पड़ेगा, इसी बीच में मैं सच कहूं आपसे कि इस कुरोना महामारी में जो सिच्छक कमचारी रहें हैं, उस संकट मोचक की तरह खड़े हुई है, इस बात का कहते हूँ, यह मुझे घर्व है, मुझे घमंड इस बात का, कि तमाम सारी जो तमाम सारी सरकारी कमचारीों के बारे में लोगों में धाड़ाएं थी, मानतायं थी इस कुरोना महामारी के दौर में जिन तरह की भूम का उन लोगों निभाया है निश्चित रूप से आने वाला समय याद रखेगा कि इतने बड़े संकड के समय भी अगर देश के साथ मानवता के साथ कोई खड़े हुए तो सरकारी क्रमचारी और वो भी तब डांक्टर्स भाई हैं बहन हैं नर्स हैं स्वास्त कर्मी हैं सफाई करमचारी हैं हमारे राजस के लोग हैं वितुद विभाग के लोग हैं और पुलिस के साथी हैं निश्चित रूप से एक ऐसा अनुप मुधारन प्रस्तुत किया है तमाम सारी मानताय पुलिस के बारे मे तवाम सारी नकारात्मक बाते हुआ करती थी लेकि पूलिस के साथियों ने जिस चिद्धत का जिस तरह से उन्हों ने इस कुरोना के संकट में अपने को प्रस्तुत किया और त्याग किया 19 से तूप से शेलूर के पात रहें डाक्टर अस्पतालों में बैठा दिन राट ड्यूटी कर रहा है नर्से साथ दे रही हैं अपने परिवार को बच्चों को छोड़ छोड़ करके 15-15-20-20 दिन घर नहीं जा पा रहें ऐसे हालात में उन सब लोगों ने काम किया है मुझे मद्रित गर्व होता है ऐसे समय में ज और जो कोरोना फाइटर्स हैं जो योधा हैं मैं उनको सलोट करता हूँ मैं नमन करता हूँ और नमन करते हुए मैं दो चाल लाइने उनके सम्मान में उबात कहना चाहता हूँ जो मिर दिल से निकली हुई है कोरोना हाहा कार मचा रही है मानवता त्राहिमाम त्राहिमाम कर इसे दौर में कौन रणभनकूरे घड़े हैं। डांक्टर्स नर्स पुलिस स्वास्तकर्मी अपनी जान हंतेली पले अड़े हैं। कहते हुए हमारी जान हमको प्यारी हैं। पर पहले तुम्हें बचाएंगे। यह हम कुरोना। हाईटर्स उन्हें ठाणी हैं। इस भावना के साथ उन्होंने काम किया है अनपम उधारण अदुती अनकुरणी उधारण है बस तमाम सारी दुखत घटनाएं तमाम सारी विप्रीत पस्तितियों में एक बेदाक और यादगार काम करके दिखाया है लेकिर इसी बीचल मित्रों एक दुख की बात है कि जब उ उन्हें सेलूट करना चाहिए जब उन्हें हमें होशला देना चाहिए ऐसे समय में बात कहते हैं दुख होता है कि जिनके दम पर सारी व्यवस्ता चल लही है मैंने कहिना चाहता हूं कि बहुत सारे लोग काम कर रहे होंगे हमारे तमाम हमारे देश के पृधान मंत्री जी सब लोग कर रहे होंगे लेकि जिस तरह का जिस सिद्दत से सरकारी कमचारियों ने अपनी कर्तबों को निर्वान किया उन्हें तो प्रोसाहन रास मिलनी चाहिए उन्हें तो और ज़्यादा उस साह काम करने के लिए सरकार की तरफ से सासं की तरफ से उन्हें और ज़्याद लाबकारी ओजनाय देनी चाहिए लेकि दुरुभाग है इस देश का जिनों ने अपनी जान की कुरवानी दे दी जिनों त्याग और बलिदान किया उनके भत्ते डिये बहुत सारी सीजें ऐसी दौर में हुई हैं जो दुखदाई हैं पीडा दायक हैं और मैं तो अगर कहूं ये त्याग और बलिदान का उपहास है शाएद सरकारों को इस बारे में विचार करना चाहिए सरकारी क्रमचारी सब तरह से तयार है देशीत में लेकिन जब एक तरफ पैसे का बंडर पार दिखता है जब एक तरफ किसी का माफिग नामा होता है तो उस दोर में पीडा दाय को चिंतन करना चाहिए ऐसा क्यों क्यों ऐसा किया जा रहा है इस दोर में भी तमाम बस्तितियां ऐसे उत्पन हो रही है जिसके लिए हम सब को एक जुठ होना पड़ेगा और मैं बार बार कहता हूं आज पसी ना वहा लीजिए कलांसू ना वहाना पड़े यह दोर है इस दोर में इस बात को याद रखना पड़ेगा हम हो सकता कहीं किसी से जुड़े हों किसी के साथ खड़े हों लेकिन हम एक चीज जानते हैं यह बात सास्तों में भी कहा गया है पहले यात्मा फिर परमात्मा हम अपने पेट के लिए अपने परिवार के लिए हम अपने समाज और द घटना क्रम ये छोटी घटना क्रम नहीं है इसका जम करके सरकार के सामने हमको आपको रखना पड़ेगा अपनी बात जरूरी है अगर ऐसे चीजें कटती रहेंगी तो एक दौर ऐसा भी आयेगा जब ये कहा जायेगा कि आप तो चाहिद इसलिए बने हैं और मैं आप सबसे से निवेदन करता हूं इस मुद्दे पर एक जुठ हो करके सारे लोग एक तराफ छोड़ करके इस पर हम नहीं करते हम अपने हग की बात कर सकते हैं देश है प्रिस्तितियां कोईशी भी हो लेकिन मैं आप से कहना चाहता हूं प्रिस्तितियां क्या डिफायर्ट्रों को कल एक मई है एक मई मजदूर दिवस मई दिवस अंतराश्टी मजदूर दिवस मनाया था इस एक मई की जब बात आती है तो साइद बहुत सारे लोगों को जहन मुतावसीम ही एक मई होगी नहीं बहुत बड़े त्याग और बलिदान के बाद ये मिला है आठ घंटे ड्यूट उस 134 वर्ष की इतिहास को आज फिर से 8 घंटे से उस दिशा में भी सोचा जा रहा है इतना त्याग और बलिदान के बाद अगर ये चीज़े हमें आपको मिली है तो इसकी बचाने की जिम्मेदारी अगर पूरो जोनों संगर्स करके हमें ये दिया है तो इसकी बचाने की हो जिसमें हम सब भी हो सकता है कोई दिहारी मजदूर हो कोई एक दिन का मजदूर हो हम 30 दिन के मजदूर है मजदूर हम भी है उस मजदूर दिवस पर हम सबको बधाई भी देते हैं और इसे उमेद के साथ करते हैं कि एक प्रतिग्या के साथ आप खड़े होंगे कि कामगर लोग कामगर साथी अपनी एक्ता बनाएं और मैंने बार-बार कहा था मजदूर हम भी हैं मजदूर ओ भी हैं सब को एकजिट होना पड़ेगा नहीं तो मजदूरी मिलना बंद हो जाएगी और ऐसे हालात में हम सब की एक्ता ही इस चीज को इस अधिकार को बचाएगी आप से एक निवेदन भी करता हुआ एक मैं के लिए इनमोपियस की टीम ने जुताई किया है आईटी सिल के साथियों ने जो कल एक ट्यूटर पर वार्द करने वाले हैं उस पर आप सब भी सरक्रिता के साथ भागीदारे मनें और आज का दुदौर है और चीजों का नहीं है पह इसमें सामिल हो ये क्योंकि अगर आप बहुत बड़ी लड़ाई लड़ना चाहते हैं और आपके पास से यंत्रों कुछ तलमाल करने का भी तरीका नहीं है तो भी चेलिंज है इसलिए मैं सभी साथियों निवेदन करता हूँ इसको ज्यादा ज्यादा कल सारे लोग बड़ अर्थिक मंदी का समिश्या है मैं बड़ी मिनमरता से और जिमिदारिक साथ कहना चाहता हूँ ये 4% काटने से डिये काटने से भत्य काटने से कुछ नहीं होगा आपके पास बहुत बड़ा चांस है आज कि आप NPS को रद करके उस OPS की पुरानी व्योस्तातर चलेंगे प्राइबिट कंपणीय ले जा रहे हैं इसमें तो सरकार का भी पैसा डूबेगा और हमारा तो ौबी रहा है हम तो कई तरह से मारे जा रहे हैं अभी चार परसंट जो सरकार ने दिया था NPS में वो भी खतम कर दिया कि साइद हमको लगता है इस देश के अर्शास्तियों को बैठ कर विचार करना पड़ेगा कि देश का पैसा सरकार का पैसा हमारा पैसा दूसरे लोग क्यों ले जा रहे हैं इसी के साथ अपनी बात को मैं NMOPS संगठन को एक जुड़ता के साथ मिल करके कामयाब बनाएं और कल ट्यूटर वार में आप अपनी भागेदाई निभाएं मैंने कहता हूँ आप 500 करें ट्यूटर आप 200 करें लेकिन जो आप अधिक सधी कर सकते हैं उसकर करें आपने संदेश को सरकार तक जरूर बिनमरतापूर पहुंचाएं बात तो पहुंचानी पड़ेगी उस कविता को जो मैं आज के दिन आप सब को समर्कित करता हूं और उमीद करता हूं इस कविता के एक एक पंति को आप समझेंगे और उसी भाव से अपने काम को आगे बढ़ाएंगे जो आने वाले टाइम मे हिम्मत का धर्धन उस सोर के बान पर अश्मेक की रणभेदी बजा कमजोरियों के भाले से भेद जीत का संखनाद कर रुपना बीर की तोहीन है सलामत तभी तेरी जमीन है बीर है तो बीरता की पहचान दो बीर हो तो बीरता की पहचान दो कष्ट मिले तो मिले जीवन को मुकाम दो मैं साभी लोग से बिनमरता पूर्व अगनी विदन करता हूं एक जुठ हो करके इस डिये अभत्ते के खिलाप आप सबको अपनी बात राय देनी पड़ेगी एक जुठता दिखानी पड़ेगी और हम किसी से भीग भी नहीं मांग रहे हैं हम तो वो कह रहे हैं कि हमने करके दिखाया है हमारा मत काटा जाए और एसे दोर में भी ऐसी सूचना आई थी जो बहुत तिड़ा दायग थी किस्त हमारे देश के माननी सांदों का भत्ता बढ़ गया और हमारा बत्ता कट गया क्या माननी इस कमचारी से भी गरीड है क्या उनके लिए देश भक्ति नहीं है क मैं तो बड़ी बिनमर्तापुर्व कहता हूं अगर इस देश को स्वामी भी करने कहा था जब देश पर कभी आर्थी संकठाए तिस देश के राश्पती इस देश के प्रधानमंती इस देश के मुख्वंती इस देश के राजिपाला और मंत्रियों तमाम सारे M.P.A. मेलों को आप अपनी भत्ते को खुद बंकर देना चाहिए। कह देना चाहिए इस सारा कुछ देश के लिए है। यह होता है समरपण। यह होता है त्याग। और आप अपना बढ़ाए और हमारा काटे। यह तुही बात हुई। किसी का हाफ करें, किसी का माफ करें और किसी को आप सबने मेरी विचार को सुना, समझा, समय दिया, मैं देज भर के समस्त कमचारियों से, चपों से, अधिकारियों से और NMOPS परिवार के समस्त लोगों से बिनमातों निविधन करता हूं, कल एक माई पर अपनी जूटता दिखा करके अपनी आवाज बुलन करें, चैहिंद झाल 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 झाल